मद्ध प्रदेश में दो चरण के चुनावा पूरे हो चुके हैं इस वक्त कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यच जीतू पठवाली जी के साथ इस वक्त हम मौजूद हैं सीधा उनी से बात करेंगे बीजेपी कह रही है इस बार प्रदान मंती नरेंदर मोदी की गारेंटी चलने वाली है कॉंग्रेस का जो घोशना पत्र है वो पूई तरह के जूटा है देश को बाटने वाला है देश को गुमरा करने वाला है कि भारती जनता पाइटे और नरेंद्र मोधी के जूट देश ने आज से नहीं देखे मैं देश वासियों को और खासकर प्रदेश वासियों को बताना चाहता हूं कि कि 2014 में नरेंद्र मोधी जी ने क्या क्या कहा उन्होंने रोजगार की बात की देश का सबसे बड़ा विश्व का सबसे बड़ा बेरोजगार देश हमारा बना उन्होंने महंगाई की बात की पाकिस्तान बंगला देश से जादा महंगाई है उन्होंने किसानों के आई दूगन अभी गैरेंटी थी ते इकतिस सो के दाम की सत्ताइस सो के दाम की तीन हजार बहनों की चार सो पचास के गेस सिलिंडर की इनका नाता पुराना है जूट से आज से नहीं है आप देखो कि यह जब भी बात करते हैं तो यह कहते हैं कि मोदी जी से को लेकर पूट के पाउं पाल यह करें मगर मच को बच्चा था जब मैं निकाल के लेकर आ गया यह सच था जोट था यह बीजेपी के लोगों का और जोट का कैसा निस्ता है एंसी सी केंडिडेट थे पड़े ही नहीं आठवी तक भी नहीं गया मेरा बच्पन तो ऐसे ही गया मैंने तो बिना स्कूल से ही सिख्चा की फिर एंसी सी केंडिडेट भी हो गया फिर आप इनको देखो कि बंगला देश की आजा दी का युद्ध भी मैंने लड़ा मत्तब उसमें भी मेरा योगदान था अब आप देखो कि क्या इधर गरीब थे घर में माता जी बरतन मांच के उनको पढ़ाती थी और ये रफेल टावर के नीचे फोटू भी घिचवाते थे अमरिका में जाके मतलब किता सयोग है मैं समझ नहीं पाया आज तक कि जो खालेश से पढ़ाई की वो भी वादित आज तक डिगरी के लिए लड़ाई चल रही है हिमाचल में हमने अग्यातवास भोगा हिमाले में अग्यातवास किस बात का अग्यातवास भोगा मतलब मोदी जी और जूट एक दूसरे के चोली दामन का साथ है आपको बताना पड़ेगा ना कि दस साल में आपने देश को क्या दिया अरे आपने काम किया तो फिर बेरोजग स्कुलिफ बोटे में फेसा दिया किम लोग लोग ते जो आपको फिरिफंड के भाण्ग बैध से आपने पैसे ले लिए आर्थिक 50 ौर्ट रुपया चो टा मोट जितना करप्शन कानूनी नरेंद्र मोधी ने किया भारती जैनता पादे विश्वमें किसी नि किया विश्व में कोई एक भी ऐसी सरकार नहीं बनी आजिता है जितने पाकिस्तान से ज़्यादा आर्थिक करप्शन अगर किसी पार्टी ने किया सर्ता धारी तो वो है भारती जनता पार्टी आराच्छर को लेके कह रहे हैं कि कॉंग्रेज गुमरा कर रही है तीन सो सत्तर इन्होंने लगाया हमने हटाया राम मंदिर हमने बनाया इन्होंने विरोध किया बोले हमारा संकल पत्र है उनका गोजना पत्र है आम जनता से उनके घर के जीवन इस तरह से उन बातों पर क्या बात करना आमिर साजी मत्वदेश दोरे पर हैं दिगबिर्यसिंजी को उन्होंने कहा है कि आसिक का जनाजा है जरा धूम धाम से निकाले मैं इस तरह की भाषा अगर कोई वेक्ति बोलता है यानि ये रावन जैसी भाषा है और मैं समझता हूं कि एसी रावन जैसी भाषा का कोई भी उत्तर देना भी उचितनी समझता हूं पर इतना जरूर कहना चाहता हूं उनसे कि अगर वो जूट के जनादे को शिद्दत से ढो रहा हैं अमेशा जी। भगवान मंदिर 370 यह अपनी जगे हो सकती है यह रोजगार से लेके महंगाई तक बेरोजगारी से लेके यातना तक यह जो घर घर में एकजामस की एक घर में यातना है उसके तक इन बातों का उत्तर दो भया क्यों डालर पिच्छा सी रुपे का हो गया क्यों देश का अंतर करते नहीं कंग्रेस पार्टी ने कहा कि हम घर को पक्कि नोक्री एक बच्चे को देंगे 30 Лat ती नोक्री क्या क्या कर दिया पाप कर रहे है क्या कारण है इस देश में डुनिया भर में नरेंद्र मोधी और भारत वर्ष कि अब क्रिटिसेशम होने लगी अंतराष्ठी इस जो सम्मान था दीरे दीरे उसकी जो लोकतंत्र की ख्याती थी उसकी ताकत थी वो कमजोर होने लगी यह सवाल देश के सामने है उस पर उत्तर दस साल में इनको देने पड़ेंगे अगर दो चरण के मद्दान का प्रतिशत देखो तो गुम निराश हुए देश की जिंता नरे सबका साथ सबका विकास मोदी परिवार एक सो चालिस करोड यह भूल गया नप्रत और घणा के बीच भी ढोने लगे यह क्या एसास कराता है यह सास कराता है गड़बंदन की सरकार आने वाली है और मोदी जी जाने वाले महिलाओं का ग्यारा प्रतिशत बोट प्रतिशत घ आपको लगता है इसलिए मैला है बोट नी देगी देना भी नीची है मैं नरेंदर मोदी को बीचेपी कह दिए कि 29 सीर्ट हम जीत चुके हैं लेकिन अब जो तैयारी चल देगी रिकॉर्ड बनाने के लिए हर एक सीर्ट बड़ा रिकॉर्ड बनाना है रावन है वो जो बोल देते हैं वो होता है रावन भी ऐसे ही बोलते थे मैं अम्रत है मेरे पेट में शीव भगवान का आशिरवादे सोने की मेरी लंका है सिता का हरन कर लिया वनवासि राम ने भगवान आदिवासि राम ने उनका वद कर दिया यह जितना हंकार बढ़ेगा उतनी इनकी हार निश्चित होगी एक आखरी सवाल नकसल बात और आतंग बात इस मुद्दे पर भी हमिस्ता कॉंग्रेस पर जमकर निसाना साथ रहे हैं यह नोकरी देना बहन को út 1500 देना युवा कोEXान का तर्ष माप करना किसानों का बीमा निर्धारन करना किसानों की मस्पी की गयरंटी देना शिरमी को की 400 रुपे की गयरंटी देना यह वो जो समझे इसको वो समझे करेंगे यह हमारा दढ़निष्चे है ममिश शाजी मगर मच के आसु कितने भी रो है पर बताना पड़ेगा पुल्मा मां के शहीदों के मंगल शुत्रका क्या हुआ ग्रह मंत्री है वो इस प्रदेश के उनको ये बताना पड़ेगा कि मध्य प्रदेश में NCRB के आपके आंकड़े बताते हैं सबसे ज़्यादा क्राइम अधिवासियों पर होता है बताना पड़ेगा दो लाग महें बेहने तीन साल में गायब हो गई कहां गई वो बताना पड़ेगा करप्शन में जो शुराज सिंग चोहान और इनके 265 अधिकारी बीजेपी के नेताओं पर करप्शन के चार्जेज हो चल क्यों ने रहे बताना पड़ेगा पर्ची का मुख्यमंत्री जब से आया है सिर्फ सराब माफिया भू माफिया और सिख्छा माफिया को सरक्षन दे रहा है बताना पड़ेगा 17 साल की प्रदेश की बेटी ने आत्मत्या कर लिया उसने कहा कि मेरी मोत की जिम्मेदार पुलिस और यह सराब है यह प्रदेश के घ्रह मंत्री दोनों को शर्म आती है यह बात जो एक जवान 17 साल की बेटी उसने आत्मत्या करते हुए कहा कि मेरे मेरी मोत की जिम्मेदार य शराब नीती है शराब की वेवस्था है यह क्यों हो रहा है यह इनके कू कर्मों का ही नतिजा है कि मेरी बेहन मेरी बेटी भूगत रही है बीजेपी कह रही है कि आप प्रदेश अद्देश है और आपकी ग्रह छेत्र में 8 लक से ज्यादा बोटोस जितने जा रहे हैं यह भा नीजेटी इन दौर